हेलो बच्चों कैसे हो आप सब एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरा दूर्डर्शन मेरा विद्याले में बच्चों मैं उमीद करता हूँ कि आपको जो घर पर आपके विद्याले का अनुभव मिल रहा है आप उसे बहुत इंज्वाई कर रहे होंगे और इंज्वाईमेंट के साथ साथ घर पे सुरक्षित भी होंगे और पढ़ाई भी कर रहे होंगे आप सभी को याद तो है ना बच्चों कि एपिसोड देख लेने के बाद आप सभी को अपने किताब से सवालों को भी हल करना होता है तो बच्चों ध्यान रखिएगा कि एपिसोड खतम हो जाने के बाद आपको अपने सवालों को भी हल करना है क्योंकि सिर्फ वीडियो देख लेने से आपकी पढ़ाई पूरी नहीं होगी जब तक आप उन सभी टॉपिक्स के किताब में दिये गए सभी सवालों को नहीं बनाएंगे आईए देख लेते हैं आज के एपिसोड में हम क्या पढ़ेंगे आज के एपिसोड में हम कच्छा ग्यारह के गनित से शुरू करते हुए बायालोजी में सेल साइकल और सेल डिविजन पार्ट को पढ़ेंगे कच्छा ग्यारह की पढ़ाई हो जाने के बाद हम कच्छा बारह की ओर बढ़ेंगे और गनित में आव्यू चाप्टर यानि की मैट्रसस के बारे में कुछ और बाते जान लेंगे और सबसे आखरी में हम बायालिजी में तो घ्यान रहे बच्चों आप सभी को एपिसोड देखने के बाद गनित के सभी सवालों को आपके किताब से हल करना है और जीव विज्ञान के पार्ट को किताब से पढ़ना है आईए शुरू करते हैं आज का एपिसोड नमस्कार दोस्तो आईए शुरू करते हैं गनित का आज एक नया पार्ट जिसका नाम है रैखिक असमिकाएं यानि लीनियर इनिक्वालिटीज आईए इसमें आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज की इस विडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं पहला विशे होगा भूमिका यानि इंट्रोडक्शन और दूसरा विशे होगा असमिकाएं यानि इनिक्वालिटीज तो चलिए शुरू करेंगे हम पहले विशे के साथ तो इस पार्ट को प्रारम्द करने से पहले मैं आपसे एक प्रश्ण पूछना चाहूंगी अपनी पिछली कख्शाव में आपने शाथिक प्रश्णों के बारे में तो सुना होगा और उन्हें हल भी किया होगा तो प्रश्ण मेरा आपसे ये है कि क्या शाथिक प्रश्णों को सदैव एक समिकरन के रूप में परिवर्तित करना संभव है सोचिए ऐसा हमेशा संभब नहीं होता क्यों? क्योंकि कुछ ऐसे प्रेश्ण भी आते हैं जिन में ये जो चिन आप देख रहे हैं से कम, से अधिक, से कम या बराबर, से अधिक या बराबर ऐसे जिन प्रयुक्त होते हैं और इन्हें हम असमिकाई यानि inequalities कहते हैं तो पहले जो दो चिन है से कम और से अधिक, ये तो आपने देखे होंगे से कम में यदि मैं बाइपक्ष में एक मान रखूँ और दाइपक्ष में एक मान रखूँ तो बाइपक्ष जो है वो दाइपक्ष से हमेशा छोटा होगा और ठीक उसी प्रकार यदि से अधिक चिन में देखा जाए तो बाइपक्ष जो मान रखा जाएगा वो दाइपक्ष के मान से हमेशा बढ़ा होगा लेकिन नीचे दो चिन दे रखे हैं इनका क्या अर्थ है तो सबसे पहले चिन की चर्चा करते हैं से कम या बराबर वाले की इसमें से कम भी लगा है और उसके नीचे एक सीदी रेखा भी लिखी गई है तो बाइन पक्ष का मान जो भी होगा वो दाइन पक्ष से या तो छोटा होगा या बराबर होगा और ठीक उसी प्रकार दूसरे चिंड में बाइन पक्ष में जो भी मान लिखा जाएगा वो दाइन पक्ष से या तो बड़ा होगा या फिर बराबर होगा तो इसी के साथ हमने एक नया शब्द जाना है असमिकाई तो चलिए इसकी परिभाशा देख लेते हैं एक असमिका दो वास्तविक संख्याओं या दो वीजिय व्यंजकों में इन चिन्धों के प्रयोग से बनती है तो चिन्ध कौन-कौन से हैं से कम, से अधिक, से कम या बराबर और से अधिक या बराबर तो असमिका की परिभाशा के बाद आगे बढ़ेंगे और देखेंगे असमिकाओं के प्रकार यानि टाइप्स ओफ इनिक्वालिटीज जिसमें पहली है संख्यांक असमिका, Numerical Inequalities नाम से ही पता चल रहा है कि चर्चा जो होगी वो संख्याओं की होगी तो आपके सामने एक असमिका दे रखी है, तीन जो की पांक से छोटा है तो यहाँ पर तीन जो है वो भी एक संख्या है और पांक जो है वो भी एक संख्या है तो ऐसी असमिकाओं को जिनमें केवल संख्या का प्रयोग हो उन्हें हम संख्यां असमिका कहते हैं जैसे कि आप एक और उधारन देख सकते हैं, साथ जो की पांक से अधिक है आगे बढ़ते हैं अग्ली असमिका की और उसका नाम है शाब्दिक चरांग असमिका यानि literal inequality यहाँ पर एक चर्खी चर्चा की गई होगी जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर वो जो चर्ख है वो X है X का मान 5 से छोटा है यह असमिका आपके सामने लिखी गई है यह यहाँ पर शब्द यानि चर्ख है और 5 जो है वो संख्या है ठीक इसी प्रकार का आप एक और उदारन देख सकते हैं कि Y का मान जो है वो 2 से बढ़ा है आगे बढ़ते हैं तो हमने देखा एक और रोचत लगत यहाँ पर और दो असमिका लिखी गई है क्या विल भी शाब्दिक असमिका है तो शाब्दिक असमिका का अर्थ केवल होता है कि उसके अंदर चर्ख होंगे असमिका में चर्ख जो है वो फ्लग होंगे अब चिन आप उसमें कोई भी लगा सकते हैं से कम, से ज़ादा, से कम या बराबर या पर से ज़ादा या बराबर आगे बढ़ते हैं अगले प्रकार की और ड्वी असमिका यानि डबल इनिक्वैलिक तो यहाँ पर देखिए जो असमिका दी गई है उसमें लिखा गया है तीन पांच से छोटा है और पांच साथ से छोटा है तो इस असमिका में ये जो चिन है वो दो बार प्रयोग में आया है जरूरी नहीं है यह चिन हो चारों में से कोई भी चिन हो सकता है क्योंकि चिन का प्रयोग दो बार हुआ है इसलिए हम इसको द्वी असमिका कहते हैं एक और उधारन देख सकते हैं आप और द्वी असमिका में सिर्फ ये बात होती है कि चिन दो होंगे आप उसमें संख्या भ double inequalities. इसी प्रकार आप एक और उधारण में देख सकते हैं. असमिकाओं के प्रकार में अगला प्रकार है सुनिष्चित असमिकाएं यानि strict inequality. तो इसमें आप सबसे पहली असमिका देख सकते हैं AX प्लस B जो की छोटी है शुनिष्चित या फिर कम है शुनिष्चित तो ये आप चिन देख पा रहे होंगे. ये किसका चिन है? से कम का. अब अगला उधारण है AX प्लस B जो की छोटा है C से. यहाँ पर भी से कम का चिन उप्योग हुआ है. अब अगला आप देखिए AX प्लस B जो की शुनिष्चित बढ़ा है. इसमें से अधिक का चिन उप्योग हुआ है और अगली असमिका है AX प्लस BY जो की C से बढ़ी है. यहाँ पर भी से अधिक का चिन उपयोग में लाया गया है तो यहाँ पर सुनिस्चित असमिका उनको कहा जाता है जहाँ पर या तो से कम या फिर से अधिक के चिन का प्रयोग किया गया हो अगर चिन में आप से कम या बराबर या फिर से अधिक या बराबर इन दोनों चिन्नों को देखेंगे तो वह असमिका सुनिश्चित असमिका नहीं होती आगे बढ़ते हैं देखते हैं अगला प्रकार और समीकाई जिसे हम slack inequality के नाम से जानते हैं यहाँ पर देख सकते हैं आप पहले यह समीकाई ax plus b less than equal to 0 यानि ax plus b से कम या बराबर 0 तो ax plus b का जो मान है वो या तो 0 से कम होगा या फिर 0 के बराबर होगा कोई निस्चितता यहाँ पर नहीं है ठीक उसी प्रकार इस वाले समीकरण में भी आपने देखा तो जो slack inequality होता है इसमें खास बात यह होती है कि इसमें जो चिन प्रयोग होते हैं वो दो ही प्रकार के होते हैं या तो वो चिन होगा से कम या बराबर का या फिर वो चिन होगा से अधिक या बराबर का इसी के साथ असमीकाओं के जो प्रकार थे आपकी जहें समाक्त हो गए इनको अच्छे से याद रखिएगा कि कौन से चिन का प्रयोग आपको कहा करना है आखरी जो आपकी यहाँ पे असमीका आ रही है अब दो वह पहले दी गई असमीकाओं से बहुत अलग है अब है रेखिक असमीकाई जो हमारा पाठ है तो वो है linear inequality तो पहली जो असमीका है वो है ax plus b less than equal to 0 यानि ax plus b इसका जो मान होगा वो या तो 0 से छोटा होगा या 0 के बराबर होगा तो यहाँ पर x जो है वो आपका चर है एक variable है और a और b जो है वो यहाँ पर अचर पलन है तो इस प्रकार की असमीकाओं को हम रेखिक असमीकाओं कहते हैं और इन रेखिक असमीकाओं में केवल एक ही चर जो है वह उपलब्ध है इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे और देखिंगे रेखिक असमीकाओं का एक दूसरा प्रकार दो चर में रेखिक असमीकाओं यानि linear inequalities in two variables तो आथ के सामने एक असमीका दी गई जहां पर एक्स और वाई दो चर है यानि दो variable है और ए और बी जो है वो क्या है वो दो अचर पलन है इसी प्रकार से आप और असमीकाओं देख सकते हैं यहां पर चिन्ह आप कोई भी प्रयोग कर सकते हैं चारों में से ए बस यहां पर जो स्थिती है वो यह होगी कि आपकी असमीका में दो चर होने अनिवारे आगे बढ़ते हैं और इसी के साथ हमारा यह अध्याय समाथ हुआ आज हमने जाना असमीकाई पूपता क्या है संख्यान असमीका द्वी असमीका और सूनिश्चित असमीकाई यानि असमीकाओं के विभिन प्रकार उसके बाद हमने पढ़ा रेखिक असमीकाई और उसमें भी दो करकाथे एक चर और दो चर आशा करती हूँ आज का अध्याय आपको समझ आया होगा घर जाए अपनी पुस्तिका में दिये गए पांच की जो पहले कुछ पन्ने है उन्हें पढ़कर इन और असमीकाओं को हल करने का प्रयत्म कीजे किसी भी प्रकार के संदेह एवन सहायता के लिए हम हमेशा उपलब है धन्यवार नमस्कार दोस्तों आज हम जीव विज्ञान का एक बहुत ही महत्वपूर्ण अध्याय पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम कोशिका चक्र और कोशिका विभाजन है इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कोशिका चक्र और कोशिका चक्र की प्रावस्थाएं कोशिका चक्र क्या है कोशिक विभाजन सभी जीवों के लिए एक अत्यंत महत्वपूर प्रक्रिया है एक कोशिक विभाजन के दोराई DNA प्रतिकृती वो कोशिक वृद्धी होती है ये सभी प्रक्रियाई जैसे कोशिक विभाजन, DNA प्रतिकृती और कोशिक वृद्धी एक तूसरे के साथ समायोजित होकर इस प्रकार संपन होती है कि कोशिका विभाजन सही होता है वसंतत्ती कोशिकाओं में इनकी पैतर कोशिकाओं वाला जीनोम होता है घटनाओं का यह अनुक्रम जिसमें कोशिका अपने जीनों का द्विगुण वा अन्य संगटकों का संशलेशन और तक पश्चात विभाजत होकर दो नई संतती कोशिकाओं का निर्माण करती है इसे कोशिका चक्र कहते है यदे भी कोशिका वृध्धी एक सत्यते प्रक्रिया है जिसमें डियने का संशलेशन कोशिका चक्र की किसी एक विशिष्ट अवस्था में होती है कोशिका विभाजन के दोरान प्रतिकृति गुण सुत्र यानी डियने जटिल घटना क्रम के द्वारा संतती केंद्रों में वित्रित हो जाता है ये सारी घटनाएं अनुवांशिक नियंद्रण के अंतरगत होती है कोशिका चक्र की प्रावस्थाएं एक प्ररूपी यानी युकेरियोटिक चक्र का उधारण मनुष्य की कोशिका के समवर्धन में होता है जो लगभग प्रत्ते 24 घटे में विभाजित होती है यति भी कोशिका चक्र क्या ये अवधी एक जीव से दूसरी जीव एवं कोशिका से दूसरी कोशिका प्रारूप के लिए बदल दी जा सकती है उधारणार्थ इस्ट के कोशिका चक्र के पूर्ण होने में लगभग 90 मिनिट लगते है कोशिका चक्र की दो मूल प्रावस्थाएं होती है अंतरावस्था अंतरावस्था दो क्रमिक M प्रावस्थाओं के बीच प्रावस्था को व्यक्त करता है यह दोनों यह ध्यान देने योगे महत्व है कि मनुश्य की कोशिका के ओसतन अब्धी 24 घंटे की कोशिका चक्र में कोशिका विभाजन लगभग एक घंटे में पूर्ण होता है जिसमें कोशिका चक्र की कुल अब्धी पिचानमें प्रतिशत से अधिक की अब्धी अंतराव प्रावस्था को विश्राव प्रावस्था भी कहते हैं यह वह प्रावस्था है जिसमें कोशिका विभाजन के लिए कोशिका तयार होती है और इसके दौरार क्रम बद्ध तरीके से कोशिका वृध्धी वर्डियेने की प्रतिकृतिकरण दोलो होते हैं M प्रावस्था यानि सूत्री विभाजन इसे हम माइटोसिस भी कहते है M प्रावस्था का आरम केंद्रक के विभाजन यानि केरियो काइनेसिस से होता है जो की संगतक संतती गुण सूत्र के प्रत करण सूत्री विभाजन के समतुले होता है और इसका अंद कोशिका द्रव्य विभाजन यानि साइटो काइनेसिस के साथ होता है अंतरावस्था अंतरावस्था को तीन प्रावस्थां में विभाजित किया गया है G1 फेस, S फेस और G2 फेस G1 फेस समसूत्री विभाजन एवं DNA प्रतिकृति करण के बीच अंतराल को प्रदर्शित करता है जीवन प्रावस्था में कोशिका उपापची रूप से सक्रिय होने लगती है एवं लगातार वृध्धी करती है परन्तु इसमें DNA प्रतिकृति नहीं होती S फेस में DNA का निर्माण इवं इसकी प्रतिकृति होती है इस दौरा DNA की मात्रा दुकुनी हो जाती है यदि DNA की प्रारभिक मात्रा 2C है तो अब वो 4C हो जाती है G2 प्रावस्था के दौरान प्रोटीन का निर्माण होता है आप एक बहुत महत्वपून बात पताना चाहूंगी कि कुछ कोशिकाएं विभाजित नहीं होती है ये जीवन अवस्था से निकल कर निश्क्रिय अवस्था में पहुँचती है जिसे कोशिका चक्र की शांथ अवस्था यानि G9 फेस कहते है इस अवस्था की कोशिका उपाची रूप से सक्रिय होती है लिकिन विभाजित नहीं होती M प्रावस्था सूत्री विभाजन को चार अवस्थाओं में विभाजित किया गया है पूर्वा वस्था यानि प्रोफेस मध्य अवस्था यानि मेटफेस पश्चावस्ता यानि अनफेज अंत्यावस्ता यानि टीलोफेज इसके बाद आता है कोशिका द्रग्य विभाजन जिसे हम साइटो काइनसिस भी कहते हैं इसके बारे में हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे इस वीडियो में हमने सीखा कोशिका चक्र और कोशिका चक्र की प्रावस्ता है अगली वीडियो में हम पढ़ेंगे एम प्रावस्ता यानि सूत्री विभाजन और सूत्री कोशिका विभाजन का महत्व धन्यवाद कि अगली वीडियो में हम प्रावस्ता है कोरोना से डरे नहीं, एहतियात बरते, वैसे तो स्वक्ष्टा और व्यक्तिकर साफ सफाई हर समय जरूरी है, लेकिन अभी कोरोना महामारी फैलने के दौर में यह एकदम आविश्यक हो गई है, बस यह जानने की जरूरत है कि साफ सफाई करने के दौरान आप किन बातों के प्रती विशेश तोर पर सजग रहे हैं, आईए इसे बिंदुवार समझ लें, हाथ को अच्छी तरह से साबुन पानी या हैंडवाश से कम से कम 20 सेकंड तक दोएं, या अलकॉहल साइनिटाइजर से साफ करें, होटल या किसी कारियाले में जाएं तो वहाँ उपलब्ध हैंडवाशिंग प्रोटोकॉल के अनुसार अपने हाथों को साफ करें, कोरोना संक्रमित या कोरोना संदिक व्यक्ति या खास छीक रहे व्यक्ति से कम से कम एक मीटर की दूरी बनाये रखें, भीड़भाड में मास्क लगाये रखें या मूँ नाक को ढख कर रखें, यदि घर में कोरोना संक्रमित व्यक्ति क्वारंटाइन में हैं तो उसके व्य प्रिक्तिगत उपयोग की चीजों जैसे बर्तन, ग्लास, कप, तॉलिया, बिस्तर का इस्तमाल न करें, फर्ष और अन्य सेतों को घर्स में रोजाना प्रयोग किये जाने वाले ब्लीच घोल या फिनाईल से साफ करते रहें। पार इत्यादी के लिए सुरक्षात्मत तरीके अपनाएं। बस, ट्रेन, ओटो, टैक्सी, दुकान के काउंटर के संपर्क में आने पर भी एहतियार भरतें। जन्हित में जारी, राजिस्वास समिती बिहार, अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें टोल फ्री नंबर एक शो ने चार। होगा, अब देखें, इसमें मैंने पहली और दूसरी पंक्ती का परस्पर विनिमय करा है। यह है पहली संक्रिया है, दूसरी संक्रिया, किसी पंक्ती या स्तम के अभ्योंगों को एक शुनेतर संक्या से गुनन करना। जैसे कि आरवन में मैंने साथ से गुना करा है। देखें, अब आप इसमें देख सकते हैं, कि पहली पंक्ती में मैंने साथ से गुना करा है, बाकी ऐसे ही रहेगा। अब देखते हैं तीसरी संक्रिया, किसी पंक्ती या स्तम के अभ्यवों में, किसी अन्य पंक्ती या स्तम्भों के संगत अभ्यवों को किसी शुनेतर संक्या से गुना करके जोनना। इसमें मैंने पहली पंक्ती को 2 से गुना करा है, फिर माइनस आर्टों करा है, यानिकी दूसरी पंक्ती। यह मेरे एक आभ्यू है, अब देखिए, पहली पंक्ती में मैंने यह संक्रिया लगानी है, तो होगा 2 गुना 5 माइनस 9, यानकी 1, और 7 गुना 2 माइनस 11, यानिकी 3, व्यूत क्रम निये आभ्यू। ए बी बराबर होगा बी ये, जोकी बराबर होगा आई के, यानिकी तज्मक आभ्यू। उधारन द्वारा समझते हैं, ए और बी दो आभ्यू है, ए गुना B होगा, इसको सरल करके हमें प्राब्थ होगा, अब हम देख सकते हैं कि ये हैं एक तज्मक आभ्यू है, अब हम बी ए निकालेंगे, यानिकी बी गुना ए, इसको सरल करने पर भी हमें एक तज्मक आभ्यू प्राब्थ होगा, यानिकी बी ए का व्यूत क्रम निये आभ्यू है, उधारन, प्रारंबिक संख्रियाउन के प्रियोग द्वारा आभ्यू एक का व्यूत क्रम याद कीजिए, चरण एक, पहले हम ए को ए के बराबर लखेंगे, अब हम इसमें आई लिखेंगे, यानिकी ए बराबर होगा आई ए के, अब देखें, इस ए में हम तत्स्मग आव्यू बनाएंगे, और आई की जगा पे जो हमें मान ग्याद होगा, वेह आव्यू व्यूत क्रम होगा, देखें, यहां मैंने ए बराबर आई ए की जगा पे यह लिख दिया, हम यहां पर तत्स्मग आव्यू बनाएंगे, और हमें यहां पे ए का व्यूत क्रम प्राप्त होगा, तो चलिए, अब हम 35 संग्रिया लगाएंगे, तत्स्मक आव्यू बनाने के लिए हमें वन जीरो जीरो बन चाहिए, हम देख सकते हैं कि यहां पर वन हमारे पास है, अब हमें यहां दो की जगा पे जीरो बनाना है, अब क्यूंकि हमें तत्स्मक आव्यू बनाना है, तो हम दूसरी पंक्ती में यह संग्रिया लगाएंगे, इसके बाद हमें मिलेगा, अब आप देख सकते हैं कि यहां पर मुझे जीरो मिल गया, और यह संग्रिया मैंने दोनों तरफ लगाई है, अब मुझे माइनस फाइट के जगा पे बन चाहिए, यानि कि दुबारा से मुझे दूसरी पंक्ती में संग्रिया लगानी होगी, इसके बाद मुझे मिलेगा, ध्यान दीजिए, यहां पर बन बन चुका है, और यह संग्रिया दोनों तरफ लगी है, अब तत्स्मागाव्यों के लिए केवल हमें दो को जीरो बनाना होगा, तो पहली पंक्ती में हमने संग्रिया लगाई, यहां पर जीरो बन चुका है, और यह संग्रिया दोनों तरफ लगी है, अब क्योंकि यहां पर तत्स्मागाव्यों बन चुका है, और हम जानते हैं, आई यानि की तत्स्मागाव्यों बराबर होता है ए प्रतिलों गुणा एके, तो इसलिए ए प्रतिलों बराबर होगा इस आव्यों के, उधारन, प्रारंबिक संक्रियाओं के फ्रेयोग द्वारा आव्यों ए का व्यूत्क्रम ज्याद कीजिए, सबसे पहले हम ए को बराबर रखेंगे आई गुणा एके, तो हमें मिलेगा, तो चलिए, अब हम व्यूत्क्रम निकालने के लिए तत्स्मागाव्यों बनाना शुरू करते हैं, क्योंकि हम देख सकते हैं कि यहाँ पे जीरो के जगाँ पे हमें वन चाहिए, क्योंकि हमें तत्स्माग आव्यू बनाना है, तो हम पहली और दूसरी पंक्ती को आपस में परस पर विनिमें करेंगे, तो चलिए, पहली संक्रिया लगाते हैं, यह देखिए, यह दोनों तरफ हुआ है, अब हम तीसरी पंक्ती में तीन को जीरो बनाएंगे, यानि कि हमें तीसरी पंक्ती में संक्रिया लगानी है तो हमें मिलेगा और यह संक्रिया दोनों तरफ लगी है अब क्यूंकि दूसरे सम में 1 हमारे पास है यानि कि पहली पंक्ती और दूसरी पंक्ती में हमें 0 बनाना है तो चलिए पहली पंक्ती में बनाते हैं यहां हमने 0 बना दिया और यह संक्रिया दोनों तरफ लगी है अब हम यह संक्रिया तीसरी पंक्ती में लगाएंगे यह संक्रिया दोनों तरफ लगाई है अब हम दुबारा से तीसरी पंक्ती में संक्रिया लगाएंगे क्यूंकि तीसरी पंक्ति और तीसरे स्ताव में जहाँ पे दो है महा मुझे एक चाहिए यह लगाने के बाद मुझे एक मिल गया और यह दोनों तरफ लगाई अब देखे पहली पंक्ति में संक्रिया लगाई क्योंकि मुझे –1 की जगा पे 0 चाहिए और अब दूसरी पंक्ति में यह संक्रिया लगेगी ये भी दोनों तरफ लगाई है अब हम देख सकते हैं कि यहाँ पे हमें तत्मक आव्यू यानि कि I मिल चुका है और हम जानते हैं I बराबर होता है ए प्रतिलों गुणा ए के यानि कि ए प्रतिलों बराबर होगा इस आव्यू के इस वीडियो में हमने सीखा आव्यू उपर प्रारंबिक संक्रिया आएं और व्यूत क्रम निये आव्यू अगली वीडियो में हम पढ़ेंगे practice questions धन्यवाद हेलो दोस्तों जी विज्ञान की इस वीडियो में आपका स्वागत है आज हम एक नया अध्याय शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है वंशागती तथा विवी धता के सिध्धान्त इस वीडियो में हम इस अध्याय का परिचय और मैंडेल के वंशागती के नियमों को समझेंगे तो चलिए शुरू करते हैं अब दोस्तों आपने कभी सोचा है कि संतत्ती माताविता के समान ही क्यों होती है या इनमें कुछ अंतर भी होता है अब हम यह तो नहीं कह सकते कि यह एकदमी क्लोन होते हैं क्योंकि लैंगिक जनन की प्रकरिया से कुछ विवी धता जरूर आती है ऐसे ही कुछ प्रशनों के हम जवाब इस अध्याय में ढूनेंगे और जानेंगे यह सारी चीज़े क्यों होती है और कैसे होती है आई अब एक शब्द वन्शागति को समझते हैं अब इस अध्याय का नाम है वन्शागति तता विवी धता के सिधान्थ तो वन्शागति को समझना तो बनता है वन्शागति आनुवांचिकी का आधार है वन्शागती वह प्रक्रम है जिससे लक्षन जनक से संतत्ति में जाते हैं जैसा कि आप इस तस्वीर में देख सकते हैं कि पिता के कान की आकार की बेटे के कान की आकार की से मिलती है जिसका सीधा साधा मतलब यह है कि कुछ रक्षन जनक से संतत्ति में गए है यही वंशागति कहलाती है अब हमने वंशागति को तो समझ लिया तो चलिए विवीधता को भी समझ लेते हैं विवीधता जनक और संतत्ति के लक्षनों की असमानता की अवस्था है आईए दोस्तो अब आगे बढ़ते हैं और मेंडल के वंशागति के नियमों को समझते हैं अब दोस्तो एक शक्स था जिसका नाम था ग्रिगोर मेंडल जिनकी आप साथ में तस्वीर भी यहाँ पर देख सकते हैं इन्होंने 1856 से लेकर 1863 तक मतर के पौधे के उपर संकरण के प्रियोग किये थे तथा उनके आधारों पर इन्होंने ये सारे वंशागति के नियमों को प्रस्तावित किया और इन नियमों के बारे में हम आने वाले वीडियो में विस्तार से पढ़ेंगे अब आगे बढ़ने से पहले हम लक्षण तथा विशेशक में अंतर समझ लेते हैं तो सबसे पहले हम लक्षण को समझेंगे यह है व्यक्टिगद विशेशता है जैसे की तने की लंबाई और दूसरी और मैंने विशेशक को लिखा है किसी लक्षण में अंतर समझने योग्य, विशेशक और उसकी detectable variant जैसे कि लंबा और बॉना इसको थोड़ा और अच्छे समझने के लिए आप देख सकते हैं कि यह एक पेड़ है अगर हम इसकी लंबाई की बात करें तो यह इसका लक्षण है और उसी पेड़ का लंबा और बोना होना बाकी पेड़ों के तुलना में विशेशक कहलाता है तो यह चीज़ आप सभी को याद रखनी है अब वीडियो में यहां तक आपको पता चली गया होगा कि मेंडल ने मटर के पौधे पर कुछ प्रियोग किये थे मगर आपने सोचा है कि मेंडल ने मटर के पौधे को ही क्यों चुना क्या खास बात थी उसकी तो अब हम यहीं पढ़ेंगे मटर के पौधे का चैन उसने क्यों किया तो उसके कुछ कारण थे जैसे कि मटर के कई सारे विशेशक है यह बड़ी संक्या में बीज पैदा करता है और एक मौसम में अपना जीवन चक्र पूरा करता है पुष्पो में स्वपरागण होता है इसलिए यह शुद्ध नसल के होते है मटर के पुष्पो में कृत्रिम रूप से परागण कराना आसान है इस प्रकार उत्पादित संकर उपजाओ थे तो यह सारे कुछ कारण थे जिसकी वज़े से मेंडल ने मटर के पौधेकाल चैन किया आईए दोस्तों अब अलील को समझते हैं इसको समझने से पहले हम जान लेते हैं कि जीन क्या होता है जीन की परिभाषा मेंने यहाँ पर लिखी हुई है गुण सुत्रों पर स्थित DNA की बनी वो अती सूक्षमित रचना है जो आनुवांशिक लक्षणों का धारण एवं उनका एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में स्थानांतरण करती है जीन कहलाती है अब दोस्तों अलील के विशे को हम इस परिवार के बालों के रंग के उधारण से समझते हैं बालों का रंग यहाँ पर हमने विशेशक के रूप में लिया हुआ है अब दोस्तो इस चित्र में आप दे सकने हैं कि इस परिवार में पिता और पुत्र के बालों का रंग गहरा भूरा है और माता और पुत्री के बालों का रंग हलका भूरा है अब इन दोनों संतर्ति के माता पिता तो एक ही हैं तो बालों के रंग में अंतर क्यों आ रहा है पास 46 गुण सुत्रों होते हैं यानि की 23 जोड़े अब इन 23 जोड़ों में से एक जोड़ा हम ले लेते हैं गुण सुत्रों का यहां पर हाइलाइटेड हिस्से को देखिए यह है जीन लोकस है जो की एक फिक्स्ट पोजीशन होती है जहां पर इस केश में जीन मौजूद है ज़र इसको थोड़ो और अच्छे से देखते हैं अब मान लीजिए ये वाला जीन उस परिवार में गहरे भूरे रंग को दिखा रहा है या कह सकते हैं उस परिवार के गहरे भूरे रंग का फिनोटिपिक क्यारक्टर को ये दिखा रहा है और एक और बात आप सभी को याद करेगा अब अलील को हम थोड़ा और अच्छे समझेंगे जीन जो की युग्म के विप्रियास मिशेशकों के लिए कोड होते हैं अलील कहलाते हैं यह एक जीन के थोड़े अलोग रूप हैं इसलिए जीन शब्द का उपयोग इसी भी कार के लिए किया जा सकता है लेकिन अल अलील के संधर्व में किया जाता है यह चीज़ आप सभी को याद रखनी है अब दोस्तों हम अलील को अक्षरों से दिखाते हैं और हमने बालों के रंग का अधारन लिया है तो चलिए हम यहाँ पर लिख देते हैं बड़ा एच और छोटा एच एच यानि की हेर कलर यानि क अब जो बड़ा क्षर है यहाँ पर वो प्रभावी अलील को दर्शाता है प्रभावी अलील वो अलील होते हैं जो कि एक्सप्रेस हो सकते हैं यानि कि जो अपने आपको व्यक्त कर पाई और छोटा क्षर अप्रभावी अलील को दर्शाता है जो कि अपने आपको व्यक्त नहीं कर पाता जब साथ में प्रभावी अलील होता है ये चीज़ आप सभी को याद रखने हैं अब अगर दोनों ही प्रभावी अलील साथ में हो या कोई एक प्रभावी अलील हो तो वो जो प्रभावी विशेशक है उसको वो व्यक्त कर पाएंगे कभी उस पुत्र में बाल अभी अलील होंगे छोटा एच छोटा एच क्योंकि उसके बालों का रंग हलका भूरा था तो हम कह सकते हैं कि पुत्र के पास बड़ा एच बड़ा एच या बड़ा एच छोटा एच अलील होंगे तभी उसके बालों का रंग गहरा भूरा था और पुत्री के पास छोटा होगा क्योंकि तभी हो इसके पास हलके भूरे रंके बाल थे आईए अब हम इसकी कुछ और महत्वण बातों को समझ लेते हैं सबसे पहले हम जीनो टाइप यानि की जीनी प्रोरूप को समझेंगे यह एक याधिक लक्षनों के संबंद में किसी व्यक्ति के आनुवांशिक पूरग का प्रतिनिदीत्व है जैसे बड़ा एच बड़ा एच बड़ा एच छोटा एच छोटा एच छोटा एच और हम फिनो टाइप यानि की द्रिश्य प्रोरूप को भी समझेंगे यह अवलोकनिय आकार की रूप है जैसे लंबा या बौना पौधा इस वीडियो में हमने वन्शागति तता विविधता के बारे में पढ़ा साथ ही में हमने ग्रिगोर मेंडल को भी थोड़ा सा जाना और आखरी में हमने अलील पर चर्चा करे और दोस्तों मैं आप सभी को और बात बताना चाहता हूँ कि आज हमने आपकी NCRT किताब के ये दो टॉपिक्स को आल्मोस खतम कर लिया है आप इनको जरूर घर से किताब से पढ़कर आईएगा अगली वीडियो में हम एक जीन की वन्शागती और मेंडल के वन्शागती नियमों को समझेंगे धन्यवाद अपन्यवाद झाल झाल अरे भाई राजू क्या अरे सुने की कल चाचा कुछ बता रहे थे का बोल रहे थे हाँ चाचा कल बहुत बढ़िया बात बता रहे थे कह रहे थे कि हम लोगों को अपने बच्चा लोग के पढ़ाई लिखाई पे ध्यान देना चाहिए सिर्फ स्कूल भेजने से कुछ नहीं होता बात तो ठीक है लेकिन हम लोगी करेंगे कैसे हम लोगों तो परना लिखना भी नहीं आता है हम भी यह सोच रहे थे अरे उँ देखो मास्टर साही भी सही टाइम पर आ गए चलो उनहीं से पूछ लेते हैं मास्टर साही परनाम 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 मास्टर साही आपसे एक बात का जानकारी लेना था हाँ पूछिये अब हम लोग तो ठारे कम पढ़े लिखे आदे हैं लेकिन हम लोग का बच्चा लोगी स्कूल में जा कि क्या करता है क्या सिखता है क्या पढ़ता है यह हम लोग कई से तो आपका बच्चा वर्ग तीन में पढ़ता है तो उसे इस पोस्टर इस पोस्टर इसका मतलब है पोस्टर में जो लिखी गई सारी चीज़ें उसे जानकारी होनी चाहिए यह क्या है पक्षी और यह क्या है यानि के तीसरी कच्छा समाप्त होते होते आपका बच्चा पसू पक्षी फूल पत्ति आधी के बारे में सीख जाएगा हर कलास और हर विशाय के लिए अधिगम पर जानते हैं जी से यह देखिए यह हमारे बच्चों की कौपिया और यह है सही का निसान इसका मतलब है कि इस प्रस्ण का उत्तर आपके बच्चे ने बिल्कुल सही दिया है जितना जादा होंगे यह निसान उतना बढ़ियां सिखा है आपका बच्चा और यह क्या है ललत का हाँ ये है गलत का निसान और इसका मतलब है आपके बच्चे ने इस प्रस्ण में कुछ गल्टी की होगी और ये निसान जितना जाधा होगा आपको अपने बच्चे पे उतना ही ध्यान देने की ज़ुरत है लेकिन पूरे साल में हमारा बच्चा क्या क्या सीखा ये कैसे जानेंगे बिलकुल जानेंगे उसके लिए भी हमारे पाद कुछ साधन है उनमें से एक है परगती पत्रक इसके माध्यम से आप घर बेठे जान सकेंगे कि आपका बच्चा पूरे साल में क्या कुछ सीखा देख स्टार का मतलब है बच्चा सीख रहा है और एक स्टार का मतलब मतलब अभी सीखने की आवशकता है जी हाँ इस तो बहुत असान है अब तो हम जैसे बिना पहे लिखे लोग भी अपने बच्चों की कोपी आसानी से जाज कर पाएंगे बिल्कुल जानग पाएंगे मनुज आप क्या किरेंगे? आईए, हम मिलकर अपने बच्चों के भविष्य को एक नई उडान दे. आज हम पूछेंगे, तो कल ये सिखेंगे. पुछेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंड़ एक उन्मार्ण जडते ये eingesिए, भी जुछेंडेंडेंड share हifiques सबते हों के करो रलावष्य। तॉकर अर्या पर आदेर कोश्य समय व्हाइ। मैं तो खेल खेल के भी ठक गई.. APA! ओ तारा! जरी तरुरा! तो ठीक है तारा. चलो पुण ऐने क्विस खेलते हैं. हाँ. में तुम्हें तुम्हें लगटने। देखा टुम्हें याद है की नहीं? मुझे स्वाया राद है आपयाद है आपने मुझे बताया तो है ठीक है को जाए को जाए कोरोना कьогоर्ट, moje कोरोना क्या है कोलोना..? easy आपयोचा का इस तस दो कुलोना को जाने है इसके कारण इंसान विमाल हो सकते है उन्हीं सास लेने में मुश्किल हो सकती है और वो मल भी सकते हैं ये बताओ कि कोरोना कैसे फैलता है अगर किसी को कोरोना है तो उसके खास या चीखते वक्त उसके मू और नाक से जो बूंदे निकलती है ना उससे ये रोप फैलता है बिल्कुल सही तारह और इस वाइरस का नाम कोरोना क्यों है आपने बताया था हाँ याद आ गया कोरोना शब्द का मतलब है क्राउन यानी मुकुट क्यूंकि इस वाइरस के कनों के इविद्द ऐसे उब्रे हुए कांटे जैसे होते हैं जिसकी वज़े से ये मुकुट या क्र जैसा लगता है इसलिए इसे कोरोना नाम दिया गया और कितने दिनों में कुरोना इंफेक्शन के लक्षण दिखाए देते हैं तो उसे 14 दिनों में करेक्ट बिल्कुल सही और इस बीमारी के लक्षण है क्या-क्यातारा अपा यह वाइलस किसी के अंदर चाहे तो पुखाई तो सकती है वाँ इसे रहो सब कुछ है बहुत अच्छे तारा बहुत अच्छे तैंक्स अपा पस आप दिखते हैं कि आप करोना को इसमें कितनी नंबर लाते हैं ओ ओके ठीक है पूछो तो बताए कि कोरोना वायरस से सबसे जादा खत्रा किसको किसको है जो ऐसी जगा की य साठ साल से उपर के बुजर्ग लोग जो पहले से बिमार हैं अच्छा अपा इससे ठीक तो हो सकते हैं ना देखो तारा वैसे तो इसके 80% मामले घर में देखभाल से ही ठीक हो जाते हैं पर ये बात याद रखना किसकी कोई दवा या वैक्सीन अभी तक नहीं बनी है इसलि हाथों को बार बार साबुन और साफ पानी से अच्छी तरह धोना तारा अभी मूँ नाक और आँके छूने से हमें बचना चाहिए ये लो तैंक यू अपा कोरूना से बचने के लिए खास्ते चीकते समय रुमाल टिशू या कोहनी से मूँ को ढखो तारा ठीक है और हाँ पाँ खासी पुखार और सास लेने में तकलीफ हो तो पहले स्वास्त केंडर की हेल्प लाइन पर संपर्थ करना है और उनकी सला के अनुसार डॉक्तर को दिखाना है है ना हाँ और ये सब खतम होने तक घर पर ही रहना है सबसे अलग तब इसी बात पर मिलाइए आ तारा ये क्या कह रही हो कोरोना से बचने के लिए किसी से भी हाथ नहीं मिला ना हम सभी को हाँ जोड़कर नमस्ते करो नमस्ते ऐसे सभी को हाँ जोड़कर नमस्ते करो और एक मीटर की दूरी से बात करनी है ठीक है पताओ इसको क्या कहते हैं हाँ हाँ इसे कहते हैं सोशल इस इस सोशल डिस्टेंसिंग दूसरों से सुरक्षित दूरी सही बात बताने के लिए थैंक्यू अपपा हाँ तारा गलत बातो और अफ़वाव पर ध्यान मत दो नहीं तो कोरोना से बच नहीं पाएगे हम तारा तो आपको भी अब कोरोना के बारे में सब सही बाते पता है ना हम आपको ये बता रहे हैं क्योंकि हम ख्याल रगते हैं कोरोना वायरेस जैसी महामारी से बचाओ के लिए देश भर में लॉकडाउन है बच्चों को सुरक्षित रखने के लिए विद्ध्याले बंद किये गए हैं इस परिस्थिती में आपका मोबाइल ही आपका विद्ध्याले बन सकता है जी हाँ बिहार सरकार के शिक्षा विभाग ने युनिसेफ और इकोवेशन के साथ मिलकर उन्नयन एप मेरा मोबाइल मेरा विद्ध्याले की शुरुआत की है इस एप पर आप कक्षा 6 से 12 तक के पार्टिक्रम को पढ़ सकते हैं सिर्फ पढ़ ही नहीं सकते बलकि आपको पढ़ते समय अगर किसी भी तरह की कोई परिशानी आती है या फिर मन में कोई सवाल आता है तो इस एप पर आप अपने सवाल भी पूछ सकते हैं जिसका जबाब उस विशे के विशेशक द्वारा दिया जाएगा तो प्ले स्टोर से अभी डाउनलोड करें उन्नयन एप मेरा मोबाइल मेरा विद्ध्याले और अपने मोबाइल से ही अपने विद्ध्याले का अनुभाव पाएं वो भी बिलकुल निशुल्क घर पर रहें, सुरक्षित रहें, स्वस्त रहें, पढ़ते रहें आगे बढ़ते रहें क्योंकि चाहे कोई भी स्थिति हो शिक्षा हर बच्चे का अधिकार है बिहार शिक्षा परियोजना की एक पहल आशा करता हूँ कि आज के एपिसोड में जो भी बाठ आपको पढ़ाया गया हो आप उसे अच्छे से समझ पाए होंगे यदि कोई सवाल आपके मन में आया हो तो उसे उन्नयन आप पर आप पोस्ट करके अपने जवाब को जान सकते हैं या फिर आप हमें इमेल भी कर सकते हैं स्क्रीन पर दिये गए इमेल आईडी पे एक आवश्यक सूचना यह वीडियो बीपीसी की वेबसाइट पर भी उपलब्ध है वेबसाइट नोट कर लिजिए बच्चों www.bepcssa.in जब आप इस वेबसाइट पर जाएंगे तो डिजिटल लर्निंग वाले सेक्शन में जाकर आप इस वीडियो को देख सकते हैं मिलते हैं बच्चों अगले एपिसोड में कुछ और रोचक पार्ट के साथ तब तक के लिए घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और पढ़ते रहिए बाई बाई बच्चों